नमस्कार दोस्तों स्वागत, है आप सब का मेरे चैनल टेक्निकल समार्ट में मैं आज मैं बताने वाला हूओ अगर को को मैश़़ करे prendre आपको देखने से पहले अगर उस समसेज़ को डिलीट कर देता हैं तो कैसे आप उस deleted message को देखे कि उसने क्या भेजा है तो चलिए सुरू करते हैं सुरू करने से पहले दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को पेस कर लीजिए ताके जब भी मैं कोई नए वीडियो अपलोड करूँ उसका notification सबसे पहले आपके पास जाए तो deleted messages को जिसको किसी ने आपको whatsapp पर send किया है और आपके देखने से पहले ही उन्होंने delete कर दिया है उन messages को देखने के लिए एक application को install करना होगा तो क्या है वो application और कहां से वो application मिलेगा यह सब मैं आपको बताऊंगा इसको जानने के लिए आपको मेरा वीडियो end तक देखना होगा सबसे पहले देखते हैं इससे क्या मेरा deleted हो चुका message recover होता है या नहीं इसके लिए मैं अपना whatsapp को open कर लेता हूँ अभी यहां इस chat पे जाता हूँ और इसको मैं कुछ message send करता हूँ हाई send करता हूँ हलो send करता हूँ अभी टेस्ट करने के लिए एक photo भी send कर लेता हूँ अभी यह सब send हो चुका है अभी मैं इन तीन message को delete कर देता हूँ अभी मैंने वो सब message उस chat से देखा नहीं है अभी उस WhatsApp को open करता हूँ दिखे यहां तीन message है तीनों ही message delete हो चुका है अभी मैं उस application को open करता हूँ फिर यहां messages पर जाता हूँ यहां से इस chat पर जाना है देखे यहां जो जो message मैंने send करके delete कर दिया था वो सब है एक photo send किया था वो भी है hello send किया था hi send किया था सब है इससे आगे का message मैंने पहले send किया था तो यह proof हो गया कि इस application के जेरी आप delete किया message भी देख सकते हो तो आईए अब देखते यह application और इसको कैसे install करके use करना है इसके लिए आपको play store पे जाना है उसके बाद यहां search करना होगा recover deleted messages अभी यहां बहुत सारा ऐसे application आएगा मेरा इस application के लिए आपको थोड़ा नीचे आना होगा इसको इंस्टॉल कर लेना है इंस्टॉल होते ही इसको open कर लेना है open करने के बाद यहां कुछ permission मांगेगा पहले storage permission मांगेगा इसको allow कर देना है next आपको notification का permission मांगेगे allow कर देना है अभी application ready है यहां से messages पर जाके आप deleted message को देख सकते हो तो आज के लिए बस इतना ही अगर मेरा इस video आपको पसंद आया है तो इसो like कीजिए share कीजिए आज के लिए बाई